सो वीडियो शुरू करने से पहले मैं लीगल एसिस्टेंट के जो एस्पिरेंट्स हैं उनको में एक एक रिक्वेस्ट करना चाता हूं मैं उनसे एक्चुली आज मैं लीगल सर उसी अथौरिटी में गया था और वहां पर मैंने कुछ इन्फॉरमेशन लिए लीगल एसिस्टे सेंदगर में बैठा हुआ है तो आप कैंडली आप सब जो है आप थोड़ा सा एक्टिव हो जाईए और आप मिलिए वहां पर जो ऑफिशल्स हैं जो सेकेट्रेट में बैठे हुए और ला डिपाट्मेंट में जाओ और वहां में पता करो क्योंकि यह सब क्लेक्टिव क्ले सारे फिवर में हो तो थोड़ा क्लेक्टिव अप्रोच हमें अपनानी पड़ेगी आज मैं मैंने कुई 5-6 लोगों को कॉल किये और उसमें से सिर्फ एक मेरे साथ आया और अगर वह एक नहीं भी आता तो भी मैं अकेले ही चले जाता और आने वाले दिनों में शायद मैं ज क्योंकि अभी सारा का सारा सेकेटरेट वहां पर बैठा हुए तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीस आप भी थोड़ी एक्टिवनेस दिखाएं थैंक यू बाकी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आगे वीडियो में दे दी है तो आज बात करेंगे एक तो Legal Services Authority का जो एक्जाम हुआ था उसके बारे में फिर Prosecuting Officer उस एक्जाम के बारे में बात करेंगे फिर जो Legal Assistant है जेके SSB का उसके बारे में बात करेंगे फिर थोड़ी discussion जेके AS Mains का result और prelims जो होने वाला है उस पर बात की जाएगी तो ये तीन चा टॉपिक्स जो है आज हमारी discussion में रहेंगे तो सबसे पहले जेके Legal Services Authority तो जितने भी law students हैं और जिन्होंने भी एक्जाम दिया था जेके जेन के Legal Services Authority में जो की Junior Legal Assistant का हुआ था 13th of November को 2021 को हुआ था तो एक rumor चल रहा था कि भई ये post जो है वो विट्रा हो गई है तो आज मैं Legal Services Authority के Office में गया था ठीक है वहां पर मैंने एक अच्छे जितने भी जो भी अच्छी पोस्ट पर जो जो भी वहां पर काम करते हैं उनसे मैंने बात की है और उन्होंने मुझे ये बोला कि आज आज उन्होंने मुझे ये बोला कि ये post जो है विट्रा नहीं हुई है ठीक है मेर साथ एक और हम दो लोग गए थे तो एक और एड़ोकेट थे मेरे साथ तो हमें ये information मिली है कि और ये genuine information है एक genuine बंदे ने हमें बताया कि ये post जो है वो ये विड्रा नहीं हुई है और जो जो अब जो legal legal assistant का exam होना है ठीक है अब उन्होंने बताया कि जो ये क्या सोच रहे ह है जो legal assistant का exam होना है ठीक है ये पहले, पहले तो exam करवाएंगे اور उसके बाद, उसके बाद एक साथ इनका result ऑट होगा ठीक है मतलब क्या कि पहले जो जो in attendance का exam हुआ ठीक है अभी तक उसका result नहीं है, वह result इस लिए delay हो रहा है क्योंकि इन्होंने legal assistant का exam पहले conduct करवाना है ठी ये जब legal assistant का exam conduct करवा लेंगे फिर उसके बाद ये एक साथ इनका result निकालेंगे और उसमें फिर preference के हिसाब से ही लोग join करेंगे ठीक है जिसका जितना जादा merit होगा वो legal assistant में जाएगा और जिसका कम merit होगा वो junior legal assistant में जाएगा ठीक है वो तो obvious सी बात है में तो कुछ बताया नहीं गया लेकिन इतना जरूर बताया गया है कि ये post जो है ये विड्रा नहीं हुई है और इनका जो है अब ये या तो पहले legal assistant का exam conduct करवा देंगे और फिर उसके बाद एक साथ इनका result out किया जाएगा ठीक है और क्योंकि अगर इन्होंने जूर्य legal assistant का result निकालना होता तो पहले ही निकाल दिया होता ठीक है और अगर ये post विड्रा होई होती तो पहले ही उसकी notifications आगी होती लेकिन बड़े एक genuine source से हमें पता चला एक बड़े credible source ने हमें वहाँ से बताया है जेंड के legal services authority का जो आफिस है कि ये post विड्रा नहीं हुई है और ये plan हो रहा है कि अब legal assistant का exam लेकर फिर इनका एक साथ result अनौंस किया जाएगा अब वो कब होगा वो उस बारे में अभी कुछ पता नहीं है कि वो exam कब होगा अब दूसरी बात है prosecuting officer की ठीक है prosecuting officer के बारे में ये जानकारी मिली है कि जो prosecuting officer का result है ठीक है उस पर कोई भी stay नहीं है high court की तरफ से या cat की तरफ से कोई भी stay नहीं है ठीक है अब इन्होंने जो date डाली है वो 28 था अक्टूबर की डाली है तो सबसे पहले तो JKPSC को अगर ये case निप्टा देना होता जल्दी जल्दी यानि अगर JKPSC ये सोच रही होती कि पहले case निप्टा दिया जाए फिर उसके बाद जो है वो result निकाला जाएगा तो फिर वो छोटी date रखवाते है लेकिन ये date जो है बड़ी लंबी चली गई तोटी 8 था फ़ अक्टूबर की इसका मतलब JKPSC को इस case से जादा concern नहीं है ठीक है और JKPSC जहां तक मेरी information मुझे जो inform किया गया है JKPSC अगस्त के महिने में अगस्त के महिने में prosecuting officer का result निकाल सकती है ठीक है जो prosecuting officer का जो exam हुआ था उसका जो result out होना है वो क्या बोलते है अगस्त में उसका result out हो सकता है ठीक है ये मुझे information मिली है credible उससे मुझे information मिली है कि अगस्त में इसका prosecuting officer का result out हो सकता है क्योंकि इसमें क्या है कि इसमें जो बोला गया मुझे कि JKPSC को अपना reply पता है उनको पता है कि उन्होंने क्या reply file करना है मतलब जो expert committee थी ठीक है expert committee की जो report है तो उन्हें पता है कि इसमें क्या है तो वो sure है अपनी जगा इसलिए वो इस case को ज़्यादा seriously नहीं ले रहे जो मुझे information मिली है ठीक है तो इसलिए जो बोला गया है कि अगस्त के महीन में इसका result out हो सकता है और फिर इसका selection process as it is आगे बढ़ता जाएगा selections हो जाएगी और फिर case जो है वो चलता रहेगा और जहां तक मुझे बोला गया case जो है वो मुझे नहीं लगता कि substantial उस पे पहुँचेगा उसका कोई substantial ground दिख रहा होगा जेके पेसी को जेके पेसी को शायद यहीं लग रहा होगा कि इसमें ये case जो है ये तो ये हट जाएगा तो क्योंकि उनको वो शायद sure है अपनी जगा की इसका कोई substantial ground नहीं है बाकी मुझे नहीं पता ठीक है आपके पास अगर कोई information है तो comments में आप लिख सकते हो लेकिन जो मुझे बताया गया है वो यही बताया गया है कि इसका result जो है वो अगस्त में out हो सकता है अब तीसरा legal assistant legal assistant और इसके बाद में JKS mains की भी बात करूँगा और prelims की भी बात करूँगा तो legal assistant legal assistant JKSSB तो इसके बारे में यह information है की जो यह जो promotion का चककर है ठीक है यह जो promotion का चककर है इसमें post जो है वो withdraw नहीं होने वाली है इसमें post जो है legal assistant की वो कम नहीं होगा है और 15घ जुलाई को अब इसकी hearing है तो अब देखते हैं कि 15 अब जुलाई को क्या होगा तो अगर तो ये case अगर तो law department की मरजी हुई तो ये case वो जल्दी खतम कर देंगे ठीक है जल्दी खतम कर देंगे और जो भी concern है जो promotion को लेके concern है उसे भी sort out कर दिया जाएगा ठीक है अगर तो वो चाहें अगर तो वो चाहें बिल्कुल इस case को जल्दी dispose of किया जा सकता है और जल्दी ये खतम हो सकता है और law department का भी मन नहीं है कि इसको इसमें और जादा जादा इसको प्रलॉंग किया जाए तो जो लेकिन अगर अगर तो चीजें दूसी तरीके से चली तो हो सकता है ये case लंबा जाए ठीक है इस case में काफी जादा dates dates भी पढ़ सकती है क्योंकि ये promotion को लेकर के जो इनका जो पंगा है promotion को लेकर तो अब इसमें law department जो है वो अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है कि कि भई ये जो promotion का चक्कर है ये site पर रखके उसका कोई solution निकाला जाए और फिर जो ये list है इसको announce किया जाए ठीक है तो अब ये law department और उसके जो employer है जो junior legal assistant है उनके बीज का tussle है ठीक है तो अब ये कितना लंबा चलता है इस पर मैं कुछ नहीं कह सकता लेकिन जो मुझे जहां तक लग रहा है कि जो मैंने information लिए कि इसकी जो post है legal assistant की वो कम नहीं होने वाली है और इसका कोई ना कोई solution ज़रूर निकल जाएगा पर होने को ये जल्दी भी हो सकता है होने को ये matter solve जल्दी भी हो सकता है लेकिन इसमें time भी लग सकता है और अगर time लग गया तो फिर ये post जो है काफी मतलब ये case जो है काफी लंबा भी जा सकता है तो अब 15 अब जुलाई को ही पता लगेगा कि क्या reply file हुआ reply file होगा या नहीं होगा और उस reply में क्या होगा ठीक है उसी हिसाब से फिर ये आगे की जो भी चीजें होंगी उसी पर depend करेंगी तो लेकिन अभी तक के लिए यही information है कि legal assistant की post जो है वो कम नहीं हो रही है वो उतनी ही रहेंगी ठीक है अब जो जो था है JKS ठीक है JKS मेंस का जो result है वो सुनने में आ रहा है कि वो after 31st of जो जुलाई है उसके बाद ही होगा जो prelims होना है उसके बाद ही result announce होगा और जो age relaxation का मसला है अब फिलाल तो मतलब कुछ committee form हुई या नहीं हुई उस age relaxation के मसले के लिए अब इस बारे में अभी कुछ कोई information नहीं है लेकिन थोड़ा सा अभी लग नहीं रहा है कुछ की कुछ मतलब government की कोई मर्जी है age relaxation grant करने की अब ये depend करता है कि experience कितना pressure बना पाते हैं कितना pressure mount कर पाते हैं ठीक है तो जितना जादा प्रेशर माउंड कर पाएंगे through media तो फिर possibility हो सकती है कि शायद ये इनको relaxation मिल जाए और अगर relaxation मिल जाती है इनकेस अगर relaxation मिल जाती है तो फिर prelims जो है वो पोस्ट होन हो जाएगा और फिर वो अगस्त में ही होगा लेकिन अगर relaxation नहीं मिलती है कर दिया जाएगा तो अब जो इसका result है जेकेस मेंस का वो अगस्त में ही आएगा आफ्टर prelims तो उससे पहले आने की कोई संभावना नहीं लग लगी और फिर बाकी जो है अब इसके बाद जो है वो PLO-DLO PLO-DLO के बारे में ये information है Public Law Officer District Litigation Officer की जो post है उसके बारे में ये information है कि उसमें भी यही कुछ पंगा चल रहा था promotion को लेकर और department ये देख रहा था कि कल को कहीं legal assistant की तरह ही कोई ऐसा पंगाना पड़े कि कल को जो promote होने वाले हैं कल को वो फिर sure करना शुरू कर दें तो इसलिए उन्होंने क्या किया है कि शायद जो मुझे information मिल रही है कि जो post है वो reduce कर दी है शायद एक या दो जादा नहीं मतलब दो या तीन post जो है वो reduce कर दी है और वो उसमें वो promote करेंगे जो promote होने के लिए अभी deserving है और फिर उसके बाद जो है ये post ये जो notification वो release कर दी जाएगी और इसमें मुझे information मिल रही है कि इसका सिर्फ mains होगा इसका prelims नहीं होगा सिर्फ mains conduct करवाया जाएगा और फिर उसके बाद interview तो PLO-DLO का ये है और KCS की information मिली है कि इसमें जो experience है इस बार experience required नहीं होगा लेकिन अगली बार से शायद हो सकता है तो अभी वही discussion इनकी चल रही थी तो syllabus वगेरा का पूरा जो भी बनाना है और फिर जो ये experience है तो इस बार के लिए ये decide हुआ है कि experience नहीं रखा जाएगा और बिना experience के ये post जो है वो notify की जाएगी और आने वाले महीनों में हो सकता है ये notification release हो जाएगा अभी मैं इसके बारे मैं JKPSC भी जाऊँगा और JKSSB भी जाऊँगा मैं official से भी मिलूँगा जितनी कोशिश हो सकती है क्योंकि अभी जो सेकेटरेट है वो सेंद्गर में बैठा हुआ है तो मेरी सेंद्गर के candidate से एक request है कि आप जाऊ पता करो ठीक है officials वहीं पर है सारे बड़े बड़े लेकिन मैं अपनी तरफ से जितनी कोशिश हो सकेगी तो हम कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से हम जा रहे हैं तो अब आने वाले दिनों मैं शायद मैं जाऊंगा तो जो भी information होगी मैं बता दूँगा लेकिन फिलाल के लिए तो यह information है कि उसकी notification release हो सकती है एक दो महीनों में शायद और उसका जो यह experience का चक चकर साव इस बार experience नहीं होगा बट अगली बार का पता नहीं तो गैस अभी के लिए तो फिलाल यह information हैं तो अभी थोड़ा मैं ठका भी हुआ हूँ तो मैं आपसे बाद में बात करूँगा और कोई भी अगर आपको doubt हो तो नीचे comments में पूछ सकते हो टेली ग्राम पे या फिर इंस्टाग्राम पे मैं link description में दे दूँगा तो फिलाल के लिए thank you